हेलो दोस्तों कैसे हूँ आप सभी मम्तकिशन रेसिपीस में आप सभी का स्वागत है और आज मैं आप सभी के लिए बनाने जा रहे हूँ गाजर का चटपटा खटा तीखा मसालेदार अजार जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा और आप इसे मिंटों में बना करके तया होता है और बहुत कम तेल में यह बन जाता है आप इसे रोटी परांठे पूरी छोले बटूरे या फिर शाट के साथ भी सर्व कर सकते हैं बहुत बढ़िया लगेगा यह चटपटा चार तो चलिए दूस्तों बिना चादा देर किए अब हम इस स्वाधिस चटपटे गाज और नही रसेबी को सबसे पहले देख सकें गाजर का चार बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 1.5 kg गाजर ली है आज हम 1.5 kg गाजर का बना रहे हैं इन गाजर को मैंने पहले एक दंचे से वोश करके पीलोफ परके इस तरह से लंबी सलैसे कट कर लिया था और इनका जो बीच क को एक बावल में ट्रांसवर कर लेते हैं और अब हम इसमें एड़ करेंगे कुछ ट्राय मसाले वन एड़ हाफ टेबल स्पून मैं इसमें नमक एड़ कर रही हूँ साथी मैं इसमें आदा चोटी चमच हल्दी पाउडर एड़ कर लेंगे दो चमच हम इसमें लालमेश पाउडर एड़ करेंगे आप चाहें तो इसमें कश्मीरी लालमेश पाउडर भी डाल सकते हैं जिससे आपके अचार में एक अच्छा कलर आएगा लेकिन जो मेरा ये normal लालवेश पाउडर है वो बहुत अच्छा कलर देता है तो मैं इसमे normal लालवेश पाउडर ही डाल रही हूँ दो चमच हम इसमें दर्दरी कुटी भी सौफ एड करेंगे आदा चमच हम इसमें साबुत सौफ एड करेंगे अचार बनाने के लिए मोटी सौफ आती है जो मार्केट में आपको इसली मिल जाएगी इसका टेस्ट अच्छा आता है अचार में साथ हम इसमें दो चमच राय डाल एड करेंगे जो पीली वाली सरसो होती है बस उसी की ये डाल होती है अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसमें पीली सरसो याने की पीली राय भी डाल सकते है राय डाल का अचार में बहुत अचा टेस्ट आता है ये मार्केट में आप चमच कलोंजी एड़ कर लेंगे दो चमच हम इसमें अमचूर पाउडर एड़ करेंगी जिससे आपका अचार एकदम खटा तिखा चटपेटा बन करके तयार होगा चुटकी भर हम इसमें हींग एड़ करेंगे लगभाग वनफोर्ट टेबल स्पून मैं इसमें हींग एड़ कर रही हूं और अब हम इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे बाद अब हम इसमें एड़ करेंगे दो टेबल स्पून सरसो का तेल मैं इसमें कच्छा सरसो का तेल एड़ कर रही हूं कच्छी घनी सरसो का तेल मैं इसमे एड़ किया है जो हमारी हेल्थ के लिए अच्छा रहता है सिर्फ दो चमच ओल से ये अच्छार बन करके तयार हो जाता है तो फ्रेंड्स ये अच्छार आपके हेल्थ के लिए अच्छा रहेगा और साथ ही इसका टेस्ट में कोई जवाब नहीं है बिना किसी जंजट के बन करके तयार हो जाता है और अब हम इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ओल डालने से ये सभी मसाले आपस में चिपक जाएंगे गाजर बिक दमचे से कोट हो जाएंगे सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसमें एड़ करेंगे एक चम जाल देंगे तो आचार का टेस्ट बिकड़ जाएगा इसलिए आपको सिर्फ एक चमश विनेकर ही डालना है इसमें और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्यार में यह दीखिए हमने इसे एक दमच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसे ढख करके लगबग 12 घंटे के लिए साइड में रख देंगे जिससे यह सभी मसालों को एक दमच्छे से अंदर तक अब्ज़र कर लेगे गाजर में एक दमच्छे से फ्लेवर आचाया का सभी मसालों का आप चाहें तो इसे ओवरनाइट याने की 7-8 घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं बीच में आपको इसे एक से दो बार शलाते भी रहना है ताकि सभी मसाले आपस में एक दमच्छे से मिक्स हो जाए और एक दमच्छे से चारों तरफ गाजर पर कोट हो जाए और 12 घंटे के बाद या आप यह में भी अपना मोइस्टर चोड़ दिया है और सभी मसाले की इस तरह से एक दमच्छे से मिक्स हो गए और इक दमच्छे से कोट हो गए हैं गाजर में के अंदर तक यह मसालों का फ्लिवर आ गया है और अब हम इस अचार को एक कंटेनर में निकाल लेते हैं यहां मैंने काच का जार लिया है काच के जार में अचार जाता लंबे समय तक चलता है और एकदम इस जार को मैं एकदम अच्छे से वाश करके गरम पानी से वाश करके धूप में रख दिया था ताकि इसमें बिल्कुल भी जमस ना रहे और ना ही कोई नमी रहे अचार डानने के लिए आप इसमें बिल्कुल भी खराब नहीं होगा और लंबे समय तक चलेगा इस सारी अचार को हम इस जार में निकाल लेंगे अचार हमारा रैडी हो गया है और यह बहुत ही बड़ी अचार बंकर की तयार हुआ है अगर आप इस अचार को पांच से चैम मैंने में खा लेंगे तो आपको इस अचार में और ओयल डालने की जरूरत नहीं है आप इसे ऐसे ही स्टोर करके रख सकते हैं लेकिन आप इस अचार को सालों तक चलाना चाते हैं तो आपको इसमें ओयल को एक दमचे से गरम करके एक दमचे से ठंडा कर लेने के बाद आपको इस अचार में डालना ह का उपर से और इस अचार को ओयल में डिप करके रखना होगा ताकि अचार सालों तक चले लेकिन अगर आप यह अचार थोड़ी समय के लिए ही बना रहे हैं थोड़ा साचार बना रहे हैं तो आपको इसमें ओयल डालने की जरूरत नहीं है आप इसे ऐसे ही सर्व कर सकते हैं बहुत बढ़िया यह अचार बनेगा मैं आपको इस अचार को ओयल में डिप करके भी दिखा देती हूं कि किस तरह से आप इस अचार को सालों तक स्टोर करके दख सकते हैं यह अचार बिल्कुल भी खराब नहीं होगा यहां मैंने गीस पर एक छोटे पैन में धाय सो करम त अचार के तयार हो गया है और अब यह चार सालों तक खराब नहीं होगा लेकिन मानmillे फ्रेंड्स अगर ऐक बार इस तरह से अचार बहूत खारस बनाकर कर खार लेंगे तो आप बाकिसा अचार में भूलीजाएंगे आप्षyty रेसिपी को जरूर ट्राइकर कर देखिएगा आपको और आपके परिवार को ये बहुत अच्छा लगेगा साथ ही अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भू अगर आप मुस्से कोई ओड़नी रेसिपी भी जाना चाते हैं तो उसके लिए भी आप मुझे कमेंट शेक्षेन में कमेंट करके बता सकते हैं मैं आपके लिए वह रेसिपी भी जरूर लाऊंगी चली दोस्तों आप इस स्वाधिस्ट चटपटे चटकारे लेने वाले गा आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई